जहन साथियों कैसे हैं आप सब उबेदे आप सब बहुत अच्छे सहोंगे स्वागत है आपका इस वीडियो में और इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं एक बहुत ही इंपोर्टेंट प्रश्न के बारे में डिसकस करेंगे सॉसिलोजिस, समाज सास्त जानेंगे समाज सास्त के अर्थ, परिभासा और इसकी विशेस्ताओं के बारे में समाज सास्त रुपोता क्या है और सिक्छा और समाज सास्त में क्या संबंध है सैचिक समाज सास किसे कहते हैं इसके उद्दियर से आवसकता क्या है और साथ ही साथ तुम ये भी जानेंगे कि समाजी करन की प्रकिरिया क्या होती है। दोस्तों ये सारे पुर्शन बहुत इंपॉर्णेंट है। कई बार आपके एक्सांस में पूछे गए हैं। तो one by one हम देखेंगे, step wise देखेंगे, तो आईए वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले देखने हैं कि समाज सास्त्र होता के। आपको समाज सास्त्र को अंग्रेची में कहते हैं सोचिलोजी और सोचिलोजी दो सब्दों समिल कर बना है। सोचियोज प्रस लोगोज, सोचियोज को कहते हैं समाज, और लोगोज का कहते हैं और लोगोज का मतलब होता है विज्यान, अर्थात, समाज का विज्यान, इसको आसान से सब्दों में अगर हम कहे हैं कि समाज सास्त का अर्थ क्या होता है, कि what is the meaning of sociology, so the scientific study of the society is known as the sociology, समाज समाज का विज्यानिक अध्यान, समाज सास्त कहलाता है, और यह मेरी बात नहीं, महान विद्वान ने विज्द्वान समाज सास्त को इसी प्रकार से परिभासित किया है, आईए नजर डालते हैं कि समाज सास्त की परिभासा क्या होता है, कि समाज सास्त की परिभासा क्या हो बच्चो गिडिंग्स ने कहा था कि सॉसिलोजी इस दस साइंस्टिफिक स्टडी व सोसाइटी सिम वही बात की जा रही है बार बार वही चीज़े आपको सुनने को मिलेगा कि समाज सास्त क्या है समाज का विग्यानिक अध्यान है बहुत यसान सब्दों में और जो अच्छे डेफिनिशन से वहीं आपके लिए लाया गया है ओडम कहते हैं कि सॉसिलोजी इस दस साइंस दैट स्टडी सोसाइटी बात वही है समाज सास्त वह विग्यान है जो समान का अध्यान करता है समाज का अध्यान करता है वी कॉल नेटवर्क और रिलेशनसिप जो भी हमारे रिस्तों का नेटवर्क होता है अंतर जाल होता है उसी को क्या कहते हैं बच्चो समाज सास्त कहते हैं अब आई हम चलेंगे अगले पॉइंच को देखेंगे आसान से सब्दों में अगर आपसे कोई एक सब्द में पूछे कि समाज सास्त को आप एक सब्द में ऐसे कैसे क्या कहेंगे तो आप आसान से सब्दों में यहां लिखिए बच्चो कि समाज सास्त क्या है इसमें समाज अत्वा समाजिक समंदों का वेग्यानिक अध्यान किया जाता है बहुत ही बहतरी नहीं यहाँ पर आपको definition मिल जाएगा किया जाता है और समाजिक समंदों को समझेने के लिए समाजिक क्रियाओं, समाजिक हंतर क्रियाओं और इन सब क्रियाओं के परिडामों का अध्यन किया जाता है तो बच्चो समाज सास्त की यहाँ पे आपको सबसे असपस्ट यहाँ पे डेफिनिशन मिल गई वो क्या है कि समाज सास्त क्या है हमारा समाज सास्त ग्यान की एक साका है जिसके अंतर समाज अत्मा समाजिक सम्मंदों के वेग्यानिक अध्यन किया जाता है और समाजिक सम्मंदों को समझने के लिए समाजिक किरियाओं समाजिक अंतर किरियाओं और इन सब के परिडामों का भी अध्यन किया जाता है तो यह हो तक बात हो गई हमारी समाज़सास्त के परिवासा की अगला पोईंट जो की बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारा बच्चो बात मोई समाज़सास्ती की जो छेतर होते है on the sociology इसको हम देखेंगे, तो आईए इसको देखते हैं बच्चों समाज साथ की जो छेटर होते हैं आस्य उसे सके अधियन कर सकते हैं तो देखिए बड़ी ही सिंपल सी बात है समाज अत्वा समाजिक समंदों के वियग्यानिक अधियन यह तो हम सब जानते हैं सबकर अध्यान भी समाज सास्त के छेत्र के अंत्रगत आता है अगले प्मक्राइब करें समाजी का अंतंग की रिया मतलने हमारी अंदर कुछ नंत किरिया जैसे कि प्रेम ऊर्द्वेश की भाउन सहयोग और संगहर्ष की भावना इसका अध्यन भी किसके अंत्रगत आता है बच्चो समाज सास्त के अध्यन के अंत्रगत आता है तो समाज सास्त का छेत्र बहुत ही विस्तृत है हम समाजिक नियंत्रण कारक्तत्तों का अध्यन करते हैं जैसे कि संस्कृति धर्म परप्रा र तीरिबाज, लोक, रीती, नीती, विश्वास, मुल्य, आधी इन सब काध्यान, समाज सास्त के छातर के अंध्रत ही आता है और समाजिक परिवर्तन के कारक्ततो काध्यन कि समाज जो परिवर्तन हो रहा है उसके क्या कारक्ततो है इन सब काध्यन किसके अंतिकत आता है समाज सास्त के विशेचेतर के अंतिकत आता है बच्चों तो अगर आपसे सवाल ये पूछता है कि सिक्षा का समाज सास्त पर प्रभाव बताई तो हमने क्या देखा समाज सास्त रवास्तों में है क्या समाज सास्त समाज का वेग्यानिक अधियन है तो हम आसानी से कह सकते हैं कि सिक्षा जो है समाज सास्त के निर्मार की अधार सिला है मतलब वो आधार है जिस पे समाज सास्त का दिनमार किया जाता है और सिक्षा समाज सास्त को आगे बढ़ाती है सिक्षा के माध्यम से ही हम समाज का अध्यन करते हैं तो सिक्षा हमारा क्या है समाज सास्त का आधार है और सिक्षा ही समाज सास्त को आगे बढ़ाती है यह हम आसानी से कह सकते हैं दोस्तों अब हम देखेंगे बहुत important question कई बार ऐसे सवाल आप से पूझा जाता है कि सैचिक समाज सास्त्र से आप क्या समगें ठीक है? Education, sociology तो अब हम इसको देखेंगे सैचिक समाज सास्त और इसको कहते हैं किसे हैं इसका उपयोग क्या है, इसका समाज क्या है और इसकी अर्थ और परिभासा जानेंगे यानि कि हम सैचिक समाज सास्त के बारे में देखते हैं अपने समाज सास्तर में समाज का वेग्यानिक अध्यान किया अब सैचिक समाज सास्त देखे सिक्षा और समाज के आपसी समंदू का अध्यान से 20 सताबदी में एक नए अनुसासन का विकास हुआ जिसे हम सिक्षा समाज सास कहते है अमेरिका के जॉर्ज पायन को इसका जर्मदाता माला जाता है यानि कि सैचिक समाज सास के जर्मदाता किसको माला जाता है बच्चो वो माया जाता है कि जॉर्ज पायन को इसका जर्मदाता माला जाता है अब यहाँ पे आप पॉइंट नोट करिक सैचिक समाज सास्थ व्यक्ति, समाज, समाजिक संस्ताओं, समाजिक सम्हूं और समाजिक वर्गवादी का अध्यन किया जाता है और देखा जाता है कि इन सब का मनुस्य के विकास पर क्या प्रभाव पड़ता है और फिर इस आधार पर सिक्षा का स्वरूप निश्चित किया जाता है अपने समाज सास्थ में समाज का वेग्यानिक अध्यन किया अब सैचिक समाज सास्थ में आपने जो अध्यन से निश्कर्स निकाला उस समाज के लिए कौन से सिक्षा अच्छी है, सिक्षा में क्या सुधार करना चाहिए, सिक्षा का कैसा स्वरूप होना चाहिए, उस अध्यान के पस्चार जो सिक्षा का स्वरूप आप निश्चित करते हैं, वास्तों में वही समाज सास्त कर जाता है, सैचिक समाज सास्त कर प्रभावपड़ा मैं एकर सिंपल सी बात कह दूं कि आप देख रहे हैं कि बच्चों के अंदर रटन विद्या आ रही है मतलब उतके पास रटने की छमता ज्यादा आ रही है वो समझ नहीं रहें तो आप सिक्षा में ऐसे उसके स्वरूप करेंगे जहां पर बच्चे समझन करके उसके निसकर्स के अधार पर जो सिक्षा का स्वरूप निर्धारित किया उसी स्वरूप को हम सैचिक समास्सास कहते हैं तो यह हो गई बात सैचिक समास्सास की परिभासाओं के बारे में तो आपको यहां पर समझ में आ जाएगा सैचिक समास्सास के जन्मदाता हम मान तेन को जोर्ज पायन को अब जोर्ज पायन ने क्या पुट परिवासा दी अब यहां पर है आप से हमारा अभी प्राय है विग्ञांसे जो संस्थाव समाजिक तो जिन इनहोंने कहा था कि सैचिक समाज से हमारा परियावुप्राय उस विग्ञान से कौन सा विग्ञान जो अनुभाई को प्राप्त और संगठीद करता है और उनका वड़न और व्याक्या करता है किसके अनुभाओं को संस्थाओं के समाजिक समुहों के समाजिक प्रक्रियाओं अर्थात समाजिक संबंदों का इनके अनुभाओं को प्राप्त करता है संगठित करता है और इनका वर्लं करता है ऐसे विज्ञान को इन्होंने सैचिक समाजसास कहा था यह है जोर्ज पॉयन जिनको को हम समाज सास सैजिक समाज सास के जनमदाता भी कहते हैं दूसरे अगर परिभासा की बात करें गुड महोदे ने क्या कहा था सैजिक समाज सास इस बात का विग्यानिक अध्यान है कि व्यक्ति समाज के समूह में किस प्रकार से रहते हैं ठीक है इन समूह में रहकर वो किस प् र्क्तितू को किस प्रकार का सिक्षा चाहिए इसी का अधिन और इसी का वध्विग्ञानिक अधिजिम सैचिक समाज सास्थ कहलाता है ये बहुत भी बेहतरी definition दिया गया था इसके दुबरा गुड महोदे के दुबरा आए ये हम कुछ और definitions देख देते हैं बच्चों कुछ और definitions की गर्म बात करें तरहुन महणिशन की सब्दों में गर्म बात करें ब्राउन महादे ने इसके कैसे कआ सकती है कि वह सिक्षा और समाज के प्राश्परिग संबंदों का अध्यान है सिक्षा का भी और समाज का भी दोनों का अध्यन सैचिक समाजस्त कह रहते तो चलिए परिभासा को हम यहां पर थोड़ी दिर की रहो अब हम नेक्स पॉइंट पर चलते हैं वो यह है बच्चो कि समाज सास्त की सैचिक समाज सास्त की और सक्ता उप्योगिता और महतो आखिर इसका महतो क्या है तो जब आप किसी समाज के बारे में विज्ञानिक अध्यन करेंगे तो सबसे पहली चीज़ कि समाज और उसके उद्य से क्या है आप ये सारे चीज़े निश्चित कर लेंगे इसके उद्य से निश्चित करने में आपको सहायता मिलेगा यही सैचिक सास्त की उप्योगिता और महतो है चौथा या बच्चो सिक्चा के पार्ठिकरम के निर्माण में सहायता आपको किस पकार का पार्ठि का यान और शिक्चा की प्रकिरिया में सिक्चक और सिक्षार्ती का अस्थान जैसे जब आप कर्युकिलम पढ़े तो कहीं कहीं सिक्षक प्रमुख होते हैं कहीं कहीं 轉 स्थान क्यार्थी पर मिलेip विद्ध्यारात्य प्रमुख उते हैं teacher center और students center तो जहाए था मिलता है जब आप सेचिक समाज सात यानिकि समाज का वेग्यानिक अध्यन करते हैं तो ठीक है बच्छों दोस्तों अब हम देखेंगे लाश्ट पॉइंट इस वीडियो का और वह समाजी करण ऑके दसोसलाइजेशन वास्तों में समाजी करण क्या है समाजी करण प एक समाज़क में रहनी यूग्य बनाती है सहंमाज के साथ अपना अन्कूलन करने में जीस प्रकार से उस प्रकार से आप अपने या को ढाल ली इस पूरे प्रकिलिया को हम समाजी करण कहते हैं तो अब परिवयोंशarah और ड्वरहा और तौश्यूजर क्या है समाजी करण ए स्वाइम को अन्य सद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् दोसों के अनुरूप धाल सके और उनके तरीके से हम अपनी जिन्दिकी जी सके मतलब खुद को समाजिक बना सके हम समाज को एक साथ ले के चल सके इसी को प्रकिरिया इसी प्रकिरिया को क्या कहते है समाजिकरण करते है जब एक बच्चा समाजी करण के त्वरा एक समाजिक व्यक्ति बनता है अब देखिए बोगार्स महोद ने कहा था एक प्रक्रिया जिसके द्वरा व्यक्ति समूह में दूसरे लोगों के साथ कारे करना और समूह के परती अपने उतर दाइतों को पूर करना सिखता है हम ये सिख जाते हैं कि हमारा समाज के परती क्या दाइतो है तो वह प्रक्रिया हमें किसके द्वरा आती है समाजी करण के द्वरा आती है बच्चो समाजी करण के अगर हम एक और परिभासा ड्रैवर महोदे के अनुशार देखें तो ड्रैवर चीने क्या था कि समाजी करण वह प्रकेरिया है जिसको तो रहा व्यक्ति अपने समाजी करण के साथ अनुकूलन करता है इस पकार वह समाज के माननी ये सहयोगी और कुसल सदल से बनता है ये हो गई बात परिभासा की अगर हम समाजी करण के सहायक कारक की बात करें या फिर हम सहायक इसकी अभी करण या अजेंसी की बात करें कोई एक इंसान को समाजी करण के बनाने के लिए कौन कौन से कारक सहायक होते है उसका परिवार उसके आसपरोस उसकी उसका friend circle यहां पर metric circle, metric समू, सिक्षर संस्था हैं, धार्मिक संस्था हैं, यह वो सारे कारक हैं, जो एक इनसान को समाजिक व्यक्ति बनाते हैं, इसी को हम समाजिक करण में सहायक कारक कहते हैं, चीज़ के बच्चों, चलिए, next point की करण बात करें कि समाजिक करण की विशेस्त मिलता है, और समाजिक करण की प्रक्रिया द्वरा संस्कृति का हस्तनांतर होता है, मतलब आप एक सब्वेता, एक संस्कृति को अपने अगले पीड़ी तक हस्तनांतरित करते हैं, यह सारी चीज़े समाजिक करण की विशेस्ता हैं, दोस्तों तो यह टोटल थी, आज में लिखिएगा, यह जो भी मैंने चीज़े बताइए, थोड़ा सा स्किप कर सकते हैं, आप अपने सब्दों में लिखिए, तो कि आपका उत्तर, आपका अपना उत्तर होना चाहिए, और मैं उम्मित करता हूँ कि आपका अपना आंसर बनाने में, मेरी वीडियो थोड़ी कि अगर अभी तक आप चैनल से नहीं जूड़े हैं, तो सब्सक्राइब करके चैनल से जूड़ जाएए, लाइक करिए, और अपने दोस्तों तक शेर करतीजिए, ऐस एक गिफ्ट आप शेर करतीजिए, इस वीडियो के लिंक को, उन्हें भी जरूर पसंद दाएगा, तो इस वीडियो में फिला लिए तना ही दोस्तों, अगले वीडियो में हम फिर से मिलेंगे किसी अच्छे इंपॉर्टन टॉपिक, इंपॉर्टन पॉइंट के साथ, तब तक आपना खोब ख्याल रखिए, सेल्फ स्टड़ी जरूर करिए, और हाँ, चैनल से जूड़ बहुत बहुत शुक्रिया, ज्याहिं ज्यावार जोस्तों